नमस्कार, मैं हूं निज़ामुद्दीन हाशमी और आप देख रहे हैं पी न्यूज़ चैनल, khabronkabadshah। आज हमारी टीम राजधानी लखनऊ के सटे हुए जिला बाराबंकी में भ्रमण कर रही थी। आइए हम जानते हैं जनता से कि क्या जनता चाह रही है। दरियाबाद की जनता हमारे सामने है, वो बताएगी कि ये इलेक्शन किस तरह हो रहा है और इस पर सबसे ज़्यादा विजयी किसको बनाएंगे। आइए सबसे पहले दादाजी आप अपना परिचय दीजिए।
नैमिष प्रताप सिंह नाम है हमारा और मैं 1985 में हाई स्कूल में पढ़ता था।
जी। जी। ओके।
तो गांव में एक बात चर्चा शुरू हो गई।
जी।
हमारे पिताजी प्रधान रहते थे अगानपुर ग्राम पंचायत से, स्वर्गीय शिव कुमार सिंह जी।
जी जी। जी जी।
तो एक गांव में चर्चा होने लगी कि राजा साहब हड़ाह चुनाव लड़ने वाले हैं।
हम्म हम्म।
तो मैं उनको जानता तक नहीं था।
जी। जी।
फिर बाद में ये हुआ कि राजू भैया चुनाव लड़ने जा रहे हैं, तो शेर निशान था उस समय।
अच्छा अच्छा। जी जी। अच्छा अच्छा।
अब क्या कारण था उतनी बात हमको नहीं पता है, लेकिन वो कहते हैं निर्दल चुनाव लड़े थे।
जी जी। जी जी।
तो यहाँ से जो congress के विधायक थे तो कहते हैं उनको कुछ चालीस बयालीस सौ वोट मिला था और हमारे राजा साहब को कुछ बत्तीस हज़ार कुछ वोट मिला था।
जी। जी जी।
उस चुनाव में भारी मतों से विजयी हुए थे।
जी जी।
तो उस समय राजीव गांधी जी बताते हैं प्रधानमंत्री थे, तो उन्होंने दिल्ली उनको बुलाया था। तो कोई यहाँ विधायक सुरेंद्र नाथ अवस्थी हुआ करते थे हैदरगढ़ से, तो वो उनको लेके गए थे दिल्ली।
जी जी। अच्छा अच्छा।
तो उस ज़माने के कुछ फ़ोटो हैं हमारे क्षेत्र के लोगों के साथ, अभी कुछ लोगों के घरों में मौजूद हैं।
जी जी। जी जी।
और उसमें एक निपेंद्र चाचा भी थे, एक जैन साहब थे टिकैत नगर के, गंगू भाई थे सराही के, गंगा बख्श सिंह, और कुछ लोग थे।
जी जी।
और एक शुक्ला जी थे हमारे गांव के बगल के, के डी शुक्ला।
जी जी। जी जी।
तो ये लोग उन लोगों के साथ फ़ोटो भी है।
जी जी। जी।
तो उनको congress में शामिल कराए और फिर दौर बदला।
जी।
फिर हम लोग वयस्क भी हो गए। हम लखनऊ यूनिवर्सिटी में चुन पढ़ रहे थे उस समय, ग्रेजुएशन का फर्स्ट ईयर था।
जी।
तो 89 में एक हवा चली थी कि देश से congress हटाओ।
जी। तो
तो उस समय बड़ी विपरीत परिस्थितियां थीं और राजा साहब को टिकट मिल गया congress से।
अच्छा अच्छा।
लेकिन उस समय एक गजेंद्र सिंह कभी विधायक थे, शायद बताते हैं वो congress से थे रामनगर से, तो वो यहाँ टिकट पा गए जनता दल से, तो उनकी भी जमानत जब्त हो गई थी और राजा साहब वो भी चुनाव जीत गए।
जी जी। जमानत जब्त हो। जी जी।
और इस तरह उनका क्रम चलता रहा। उनका लगाव कुछ इस तरह था जैसे कि उनको कोई नेता नहीं मानता था और वो भी सबको परिवार का सदस्य समझते थे और लोग भी उनको परिवार ही अपना मानते थे।
जी जी। जी जी। जी जी।
और हड़ाहा में कभी वो अपना परिवार रखे नहीं, न उनके परिवार में किसी का इंटरफेयर था, न कोई, न भाई, न भतीजा, न किसी तरह का कोई उनका अलग से कोई बिजनेस कार्यक्रम कुछ भी नहीं था।
जी जी। जी जी। जी।
हालांकि यहाँ तक ये था कि वो अपना मकान भी नहीं बनाते थे।
रहने के लिए जहाँ मिल गया, जैसे जो भोजन मिल गया, इस तरह उनका जीवन चलता रहा और वो लगातार यहाँ चुनाव जीतते रहे। तो ना जनता यहाँ उनको नेता मानती थी और ना वो उसको जनता मानते थे। वो मानते थे हमारा परिवार है। तो परिवार की तरह सबको रखे थे और उनका आकस्मिक निधन, पार्टी से टिकट कटना, ये जनता को बहुत ही अजब तरह से लगा और इतना उबाल आया उसका कि हम लोग उसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। और हम लोगों ने निश्चय कर लिया था कि किसी भी हालत में कुंवर साहब को चुनाव लड़ाना है। तो हम लोग रितेश भैया के साथ हैं और उनको चुनाव लड़ा रहे हैं और बहुमत से वो जीत के जाएंगे यहाँ, और हो सकता है सभी पार्टियों के यहाँ जमानत जब्त हो जाए, ऐसा हम लोगों ने प्रण कर रखा है।
क्या आपको लगता है कि जैसे आपके राजा साहब थे, राजा राजीव जी, उसी सांचे में क्या आपके राजकुमार भी ढल के आएंगे?
जी। नहीं, उनमें कोई बदलाव ही नहीं। कभी वो उनका इतना राजनीतिक जीवन उनका रहा, इनकी इतनी उम्र हो गई, लेकिन वो कभी उनके किसी भी निर्णय को न वो काटते थे न रोकते थे। वो सबको प्यार देते थे, वो कुंवर साहब ही रहे। लेकिन अब उन पे जिम्मेदारी है, उसको निर्वहन करेंगे, उनमें कोई कमी नहीं है। हो सकता है उनसे भी अच्छा करें वो, ऐसा हम लोगों की आशा है और ये हम लोग विश्वास भी करते हैं।
राजा साहब के भी समय आप देख रहे होंगे कि हमारे रितेश बाबू का क्या रवैया है, कैसा माहौल है और ये सरकार चला पाएंगे कि नहीं चला पाएंगे, ये जैसे राजा साहब की बागडोर खुद संभाल लेंगे या नहीं संभाल पाएंगे, आप बताइए।
संभाल लेंगे।
संभाल लेंगे। आपका क्या कहना है दादा?
बिल्कुल संभाल लेंगे, बिल्कुल।
वो अच्छी तरीके से संभालेंगे।
अच्छे तरीके से भैया, पूरे मेरे जनता के
जी जी। जैसे राजा साहब मदद करते थे उससे ज़्यादा
उससे ज़्यादा ही करेंगे,
उससे
करेंगे।
उससे ज़्यादा करेंगे।
ज़्यादा रिंकू भैया मदद करेंगे।
हाँ, उससे ज़्यादा मदद करेंगे।
अच्छा अच्छा, आपको क्या लगता है?
हमको ये लगता है कि हमारी जनता को, हमारे यहाँ के पूरी विधानसभा की जनता को माननीय रिंकू भैया से ज़्यादा अपेक्षाएं हैं और वो ज़्यादा काम करेंगे।
जी जी।
इस क्षेत्र इस क्षेत्र के लिए वो ज़्यादा से ज़्यादा काम करेंगे और वो चाहते हैं कि हमारे हमारे जो है जनता हमसे और हम जनता से बराबर जुड़े रहें। जी।
जैसा कि नौजवान युवक हैं, इनकी सोच और राजा साहब की सोच में कहीं ना कहीं फ़र्क होगा, तो आज के जनरेशन में देखा जाए तो रिंकू भैया या राजा साहब?
रिंकू भैया,
वो बेहतर सोचते हैं, रिंकू भैया उनसे भी बेहतर सोचते हैं, लेकिन उन पे जिम्मेदारी नहीं थी
एक ही है सोच।
नए दौर के हिसाब से रिंकू
कभी वो।
हाँ हाँ, आप बताइए, आप बताइए कैमरामैन।
भैया, नया दौर है, नया दौर के हिसाब से रिंकू भैया सबसे बेस्ट हैं।
जी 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 जी।
सबसे बेस्ट है,
आपको क्या लगता है?
बेस्ट लगते हैं।
सबसे बढ़िया है।
तो आप ये बताइए, एक निर्दलीय हमारे राजकुमार सामने उतर के आ रहे हैं, इतनी पार्टी होने के बाद रिंकू भैया ही क्यों?
हाँ, रिंकू भैया, रिंकू भैया, हाँ
रिंकू भैया रिंकू भैया सबको अपना समझते हैं।
हमारे रिंकू भैया यहाँ से जीत के जाएंगे और
किसी को नहीं ये समझते हैं, कोई हिंदू मुस्लिम सब एक समझते हैं।
जीत जाएंगे, विधायक बन के रहेंगे, जनता उनको चाहती है, उनका
सबकी जमानत जब्त है, अपना राजा मस्त है।
बहुत मस्त है।
हाँ, सबकी।
ये थे दरियाबाद की जनता क्या चाह रही है। जहाँ तक इतने राजनीतिक मंच हैं उसको छोड़कर जनता चाह रही है कि मैं निर्दलीय को लाऊंगा। पी न्यूज़ रज्जब अली के साथ मैं निज़ामुद्दीन हाशमी।